find the last digit last two digits and last three digits of the number 81 raised to power 25 तो अगर हम देखेंगे 81 raised to power 25 तो 81 raised to power 25 अच्छल में होता क्या है हम बता है 81 को हम लिख सकते है 9 square, 81 is 9 square, 9 square raised to power 25 and then 9 square raised to power 25 को क्या लिख सकते हम, 9 raised to power 2 into 25 which is equal to 9 raised to power 50, now अब डाउट यह होगा कि मैंने इसे 9 की power में क्यों लिखा क्योंकि मुझे last के 3 digits निकालना है तो इससे मुझे 10 की form में कुछ convert करना होगा तो अगर मैं इसे 3 की power 100 लिख हूँआ, तो उसे मुझे कोई benefit नहीं होगा लेकि 9 लिखने से मुझे क्या benefit हुआ, C क्यों हो जाएगा मेरे पास में क्या, 10 minus 1, 9 को मैं 10 minus 1 लिख सकता हूँ raised to power 50 तो अगर अब मैं इसका binomial expansion देख हूँआ, इस term का, तो क्या होगा हमें पता है जैसे किसी भी binomial expansion कैसे start होता है सबसे पहले 50 C 0 आता है, है न, 50 C 0, जो भी power होती है, उसका C 0, 10 अब की बार क्या होगा, 10 की power 50 होगा, 10 की power 50 होगा, and then minus 1 की power 0 फिर next term में क्या होगा, 50 C 1 होगा, then 10 की power क्या होगा, 49 होगा, and then minus 1 की power 1 होगा ऐसी चलते चलते हमारे पास में last में क्या terms आएंगी हमारे पास में last में term आएंगी अगर हम देखेंगे तो 50C48 तो 50C48 फिर एगा 10 की power 50-48 which is equal to 2 फिर एगा minus 1 की power 48 फिर एगा plus में प्लस में क्या हमारे पास में 50C49 फिर एगा 10 की power 50-49 which is 1 और इंटो minus 1 की power 49 9 and then last term क्या होगी हमारे पास में? वो होगी 50 C 50 10 दिश्ट पावर what? 10 दिश्ट पावर 0 and minus 1 दिश्ट पावर 50 which is equal to what? 1 तो जगा minus 1 की पावर 50 is equal to 1. लेकिन इस से पहले की जो term होगी, अगर किसी को राउट हो तो मैं वो भी लिखता हूँ, उसमें क्या होगा? यह होगा 50 C 47 10 दिश्ट पावर 40 50 minus 47 which is 3, तो 10 दिश्ट पावर 3 and minus 1 की पावर 47 तो वेले जाएगी minus में कितना minus 1, तो minus में ने आगे लिख दिया, अब हम क्या करेंगे दिखेंगे, तो पहली जो term है उसमें है 10 दिश्ट पावर 50 तो 10 दिश्ट पावर 50 में हम दिखेंगे 50 तो 0 जी होगी, तो क्या last 3 places पे कोई unit digit आएगा? नहीं 49 में भी क्या होगा? लाश्ट के 3 places पे 0 रहेगा, 10 की पावर 3 में ऐसे लिखर कि 10 की पहुत ही तक हमारे last की 3 places पे क्या रहेगा? 0 ही रहेगा, तो 50 सी 47 तक हमें क्या होगा? जो हमारी last की 3 places है, उन पे सिर्फ 0 ही मिलेगा, लेकि इसके बाद क्या होगा? हमारी थोरी सी value change रहेगी, तो अगर हम देखेंगे यहापे तो 50 सी 48 क्या होता है? 50 सी 48 होजाएगा, 50 into 49 upon 2 factorial और into में क्याएगा 10 square which is 100, ओके? फिर रहेगा plus में, हमारे पास में क्या? 50 सी 49 तो 50 सी 49 क्या होजाएगा? 50 के equal and then into में 10, अब उसके बाद अगर हम देखेंगे तो minus 1 की power 49 कीता होता है minus 1 तो already मैंने माइनस लगा जिएगा प्लस था तो मैंने माइनस लगा दिया है और last में क्याएगा हमारे पास में 50 सी 50 which is 1, 10 की power 0 is 1, minus 1 की power 50 is 1 तो अगर हम पूरी टर्म्स देखेंगे simplify करके, तो हमारे पास में क्या रहे है? see, 49 by 2 2 is 49 by 2, ठीक है? इसे हम ऐसे रहने के, 2 factorial से अगर मैं इसे डिवाइट करूँगा तो किते टाइमस अजाएगा ये? 25 ताइमस लिखा हुआ है 2500 इंटू 49 लिखा हुआ है हमारे पास में तो ये जो पूरी वैल्यू आती है हमारे पास में सिंप्लिफाय को रिख्या हो जाती है ये जाती ही 1, double, 2, 5, double, 0 means 49 इंटू 25 पी जो वैल्यू होती है वो होती है 12, 125 पी एकॉल और 2, 0 क्या होगे? 100 की उज़े से आगए माइनस में है 15 इंटू 10 तो गया माइनस में 500 और अज़ेगा प्लस में 1 तो इस पूरी वैल्यू को सिंप्लिफाय करेंगे तो क्या होगा? ये लिखा हो है 122, 501 क्योंकि 500 में 1 एड कर दिया और उसमें से 500 सब्ट्रेक्ट कर देना है तो हमारे पास में पूरी वैल्यू क्या हो गई? ये वैल्यू आगई 122, 001 तो अगर हम देखेंगे तो लाश्ट के 3 डिजिट्स हमारे पास में क्या है? 0, 0, and 1 तो ये जो 122 हैं, ये क्या होगे? ये 4th, 5th, 6 डिजिट्स को क्या करेंगे? इंपक्ट करेंगे लेकिन 1st 3 पे इंगा कोई इंपक्ट नहीं होगा और इन 3 डिजिट्स पे पहले की जित्ती भी डिजिट्स हैं उन समय हमारे पास में 10 की पावर 3 है, at least तो उनमें, at least हमारे पास 1000 तो आए गए आएगा इट मीन्स, 3 0s हैं तो इनमें भी कोई चेंज नहीं होगा तो हमारे पास में unit place पे क्या या? unit place पे या हमारे पास में equal to 1 10th place पे क्या या हमारे पास में 10th पे या हमारे पास में 0 and 100 पे भी क्या या हमारे पास में 100 पे या हमारे पास में equal to 0 तो last digits is 0, 0 and 1